बदलाओ की बयार घरीबी की हार बेनिशान फार्मर्स प्रेड्यूसर कमपनी की सफलता की कहानी मुठी की ताकत हो, हाथ में हुनर हो, और मन में विश्वास हो तो हर मन्जल आसान हो जाती है, काम्याबी कदम चूमती है देश के दक्षणी भाग में स्थित तेलंगाना राज्ज की एक सफलता की कहानी इसका सटीक उदाहरन है यहां एक दूसरे के कंधे से कंधा मिला कर आगे बढ़ती क्रिशक महिलाईं गरीबी से उबर कर संपन्नता की रह पर आगे बढ़ चली है अब उन्हें अपने खेतों में उबजे फलों और सबजीयों की बेहतर कीमत गाउं में ही मिल जाती है उपज की क्वालिटी को बेहतर तथा अधिक मुल्यवान बनाने के लिए आवश्यक सलाह वा प्रशिक्षन भी मिलता है क्रिशक महिलाओं को संगठित कर उनके जीवन को बेहतर बनाने का कार्य कर रही है महिला किसानों की अपनी कमपनी सितंबर 2019 में गठित इस कमपनी की सदस्य संचालक और करता-धरता राज्य की क्रिशक महिलाएं हैं मुख्य रूप से वो महिलाएं जो फलों और सबजियों की खेती करती हैं बेनिशान FPC तेलंगाना राज्य के 12 प्रमुक सिलो में सक्रिय फार्मा प्रेड्यूसर कमपनीज का शीर्श संगठन है इन कमपनीज के अंतरगत लगभग 700 फार्मा प्रेड्यूसर ग्रूप्स गावों में जमीनी स्तर पर कारे करते हुए लगभग 9800 क्रिशक महिलाओं को सीधे लाब पहुचा रहे हैं ये छोटे और सीमान्त वर्ग की ख्रिशक हैं जो अपने गाउं में फार्मा प्रेड्यूसर ग्रूप्स की सदस्य है रैतुल पंडिन्चे पंडकु मार्केटलो गिट्टुपाडु दर लेकपोडं द्वारा अधे विदंगा मार्केट सदुपायमू लेकपोडं वालना जिल्ला स्थाई लोनी एरपडु चेसकुन रैतूत्पति दारुल समस्तलो अन्नी कलिसी रैतुल पंडिन्चे पंडकु मार्केटिंग मार्केटिंग मारियूं ब्रांडिंग चेड़े में मायुका उद्देशमू बेनिशान एफपीसी का गठन भारत सरकार की महत्व कांगशी देन दयाल अंतियोदय योजना राश्ट्रिय ग्रामीर आजीवी का मिशन के अंतरगत किया गया है छोटे और सीमान्त वर्ग की क्रिशक महिलाओं को आर्थिक रूप से आत्म निर्भर और सशक्त बनाने के लिए ये एक महत्वपूर्ण पहल है जिसे देश भर में संचालित किया जा रहा है राज्जे स्तर पर इसे सोसाइटी फॉर एलिमिनेशन ओफ रूरल पौवर्टी यानि S.E.R.P. के माध्यम से लागू किया जा रहा है ग्रामीर विकास मंत्राले भारत सरकार और राज्जे सरकार मिलकर इस योजना का सभल संचालन कर रहे हैं कमपनी की कुल पूंजी लागत डेड़ करोड रुपए है पोस्ट हर्विसिंग टेकलाजी होती है उसमें उनको ट्रेन किया जाए ताकि जो सारा काम है प्रोडक्शन से मार्केटिंग तक जो सारा चेन है वो इलोग कर सके क्रिशक महिलाओं को गाउं के स्तर पर फार्मर प्रिड्यूसर ग्रूप के रूप में संगठित किया गया ताकि वो एक समुह के सदस्य के रूप में सुविधाओं का लाभ उठा कर अपनी आमदनी बढ़हा सके फल और सबजियों की एक आधोनिक और प्रभावी सप्लाई चेन बनाने के लिए गाउं के पास ही आधोनिक खरीद केंद्र स्थापित किये गए उपच की बेहतर सार संभाल के लिए यहां कुछ विशेश सुविधाएं हैं जैसे डिजिटल भार मशीने जो तुरंट और सही भार बताती हैं फल और सबजी रखने के लिए हवादार और मस्बूत क्रेट्स उपजकोस की क्वालिटी के अनुसार ग्रेडिंग करने की व्यवस्था और अन्य आवश्चक सुविधाएं क्रिशक महिलाओं की सुविधा के अनुसार खरीद केंद्र दो पहर दो बजे से रात साड़े दस बजे तक काम करते हैं उपज की क्वालिटी के अनुसार उपज की कीमत ततकाल तै कर दी जाती है और 48 घंटे के भीतर उनका कुल भुकतान डिजिटल माध्यम से उनके बैंक खाते में पहुँच जाता है खरीद की इस आसान, कुशल और पारदर्शी व्यवस्था से क्रिशक महिलाओं के धन और समय की अच्छी बज़त होती है लगभग 10 प्रतिशत कमिशन, 7-10 प्रतिशत ट्रांस्पोर्ट खर्च और 5-10 प्रतिशत तक तौलाई में हेर फेर खत्म होने से सीधे बचत होती है यानि 20-30 प्रतिशत का लाब सीधे बचत से ही बन जाता है फलों और सबजियों की कोलटी को बहितर बना कर अधिक मुलेवान बनाने के लिए बेनिशान ने प्रिशक महिलाओं को खेती के सर्वोत्तम तरीके अपनाने के लिए प्रेरित, प्रोच साहित और प्रशिक्षित किया है फार्मर प्रिड्यूसर ग्रूप्स के 30 वरिष्ठ सदस्यों या प्रधानों को सेंटर्स ओफ एक्सिलन्स में सबजियों की नरसरी बनाने की व्यग्यानिक तक्नीक का प्रशिक्षन दिया गया उद्देश्य ये था कि क्रिशक महिलाएं गाउं में नरसरी तैयार करकी बढ़िया क्वालटी की रोपन सामगरी उपलब्ध कर सकें उपज की क्वालटी सुधार्ने में इस प्रयास का सार्थक प्रभाव देखा गया बेनिशानने, बिग बास्केट, वॉल्मार्ट, रतना दीप, उडान, निंजा काट और वेकूल जैसे प्रतिष्ठित और व्यापक नेट्वर्क वाले बेंडर्स के साथ ताजे फलों और सबजियों की नियमित सप्लाई का अनुबंध किया है और इसके लिए आधुनिक और कुशल व्यवस्थाएं भी की है गाउं स्थित खरीद केंदर से फल और सबसियों को मात्र तीन घंटे के अंदर डिस्ट्रिब्यूशन सेंटर भेज दिया जाता है जहां से केवल 6 घंटे में इन्हें MRT यानि मल्टी रीटेल ट्रेड सेंटर पहुँचा दिया जाता है इस तरह फल और सबसियां लगभग ताजे बने रहते हैं और कीमत अच्छी मिलती है प्रत्यक डिस्ट्रिब्यूशन सेंटर में उपच की सार संभाल की वैज्ञानिक प्रोटोकॉल के अनुसार व्यवस्था की गई है प्रत्यक डीसी में उपच की छंटाई, श्रेणी करण और बाजार भेजने की प्रति दिन क्षमता लगभग 20 मीटरिक टन तक है साथ ही लगभग 5 मीटरिक टन तक की शीत भंडारन क्षमता भी है ये सारा कार्य वैंडर्स द्वारा स्वयम प्रशिक्षित कार्मी को द्वारा किया जाता है जिससे उपच की क्वालिटी बनी रहती है डेसी से सीधे वेंडर तक पहुचाने के लिए बेनिशान ने कुशल और सक्षम परिवहन व्यवस्था भी की है प्रत्येक डिस्ट्रिबूशन सेंटर सब्ताह में 6 दिन काम करके सप्लाई चेन को नियमित बनाय रखता है डिस्ट्रिबूशन सेंटर में पहले से ग्रेडिंग करके आई हुई सबजियों और भलों की एक बार फिर से वेंडर की मांग और प्राथमिक्ता के अनुसार ग्रेडिंग और पैकिंग की जाती है इससे वेंडर को अपने ग्रहकों के लिए क्वालटी उपज सुनिश्चित होती है बे निशान द्वारा उपज की लेबलिंग की एक वैज्ञानिक व्यवस्था की गई है जिसमें खरीद के स्रोत, तारीख, ग्रेड आदी की जानकारी रहती है इस तरह पूरी सप्लाई चेन के दोरान, किसी भी अवस्था में क्वालटी संबंधी, कोई शिकायत या शंका होने पर उसके स्रोत को सुधार किया जा सकता है One of the most important aspect in SOPs of VLPC अधी इन्टेंडिये tagging Tagging लो मेंगा database उन्टोंदी, आंदोलो farmer name आथने यह village नुची थीशको चेड़ू A commodity parenting अधी A grade, either A, B or mix अने details उन्टाई इनका date of harvest कोड़ा उन्टोंदी Tagging आने procedure वाला में मों marketing बेनिशान की चैस नंगा अपटी बेनिशान की harvest details ने दिलू सदी प्लेस grading details दिलू सदी सही सामगरी में वैज्यानिक और कुशल packing बेनिशान की पहचान है vendor द्वारा विशेश क्रेट की उपच की विशेश packing की मांग होने पर ये सुविधा भी दी जाती है उदाहरन के तौर पर रतना दीब के लिए रिस गोड की विशेश packing की जाती है जिसमें सप्लाई किये जाने वाले सभी रिस गोड पंधाल प्रणाली से उगाए जाते हैं एक किलोग्राम के पैक में केवल तीन रिस गोड होते हैं इनकी गोलाई 30 मिली मीटर होती है और लंबाई क्रेट की लंबाई से कम होनी चाहिए और रिस गोड नम, मुलायम तथा हरे तने के साथ होने चाहिए इस प्रकार के मानकों और कस्टमाइस्ट पैकिंग में बिक्री करने से उपच की कीमत ज्यादा मिलती है जिसका लाब क्रिशक महिलाओं को होता है वेंडर्स की मांग और क्रिशक महिलाओं के आर्थिक हित को देखते हुए बेनिशान ने फलों और सबसीओं से मूल्य वर्धित प्रोसेस्ट प्रोडक्स बनाने की पहल भी की है प्रयोग के तौर पर कस्टर्ड एपल यानी सीता फल या शरीफा का गूदा निकाल कर बेचने की शुरुवात की गई 500 से अधिक क्रिशक महिलाओं से कुल 85 मेटरिक टन फल खरीदा गया और इससे छिलका तथा बीज निकाल कर 12.35 मेटरिक टन गूदा बिकरी के लिए तयार किया गया गूदा निकालने और पैक करने के दौरान स्वच्छता के वैग्यानिक मानकों का अनुपालन किया गया बाजार में फल की अपेक्षा गूदा बेचने से अधिक आमदनी हुई जिससे क्रिशक महिलाओं को 60 प्रतिशत तक अधिक मुल्ले प्राप्त हुआ बेनिशान के माध्यम से अधिक से अधिक क्रिशक महिलाओं को फलों और सबजियों के उन्नत उत्पादन के लिए योग्य और हुनरमंद बनाया गया है बहतर आमदनी के कारण तेलंगाना के क्रिशक महिलाओं में फल और सबजी उत्पादन के प्रती रोची बढ़ी है इस कारण बेनिशान अपने बेंडर्स को सबजीयों की एक बढ़ी और व्यापक रेंज उपलब्ध करा रहा है इसमें प्रमुख रूप से टमाटर, गोभी, बैंगन, अरबी यानी कोलो केसिया और मिर्च शामिल हैं अन्य सबजीयों में गाजर, भिंडी, खीरा, पत्ता गोभी, लौकी, पेठा कद्दू, परवल, फ्रेंच बीन्स, अदरक आदे की खरीद और सप्लाई की जाती है बैनिशान के अधिक प्रभावी, कुशल और व्यावसाइक संचालन के लिए इसके चुनिंदा बोर्ड अफ डिरेक्टर्स और फार्मर प्रेड्यूसर कमपनीज के प्रमुख, नौसिक महराश्ट्र की प्रतिष्ठित और सफल सहयादरी फार्मर प्रेड्यूसर कमपनी के सभी पहलूँ को देखा और समझा इससे बेनिशान की कारे प्रणाली को बेहतर बनाने में सहयता मिल रही है बेनिशान ने अपने कामकाज को अधिक लाभधायक और सतक बनाने के लिए कमर कसली है और कुछ लक्ष तै किये हैं सबजियों की प्रते दिन खरीद की मात्रा को 10 मीटरिक टन तक बढ़ाना अधिक लाभकारी और मुल्यवान, आम, पपीता और अमरूत को शामिल करना उन्नत उत्पादन योजना के अनुपालन को 60 प्रतिशत से बढ़ा कर 90 प्रतिशत करना ए ग्रेड उपज के भाग को 14 प्रतिशत से बढ़ा कर 25 प्रतिशत करना अधिक लाभ देने वाली सब्सियों के भाग को 16 प्रतिशत से बढ़ा कर 26 प्रतिशत करना और बी ग्रेड की उपज की विक्री के लिए वैकल्पिक उपाय विकसित करना तेलंगान रास्ट प्रभुत्तम एरपड चेये बोई फुट प्रासेसिंग यूनीट की अलोचनल की अनुगुनंगा बेनिशान समस्त विविधा पनलन कोंगोलु चेसी सोंत ब्रांड तो मार्केटलो अम्मे विधंगा चेसी वच्छन लाबालों सब्ब्य समस्तलकु मरियू राइतलकु पंचेला चेड में लक्षंग पेटकोडं चरुगिंदी देशयम लोग गुप यहपी वो पेडरेशंगा बेनिशान उन्डाल नी लक्षंगा निर्नेशकुन नामु In this three years of work, Telangana could be able to bring about 65,000 of the small and marginal farmers into the umbrella of 17 registered farmer producer organization covering about 18 districts of Telangana state. So to further move on and also taking the learnings from the existing FPOs, we have planned to cover all the 30 districts of Telangana to bring all the small and marginal farmers into the fold of the farmer producer organization. And also we are happy to be part of the Central Government scheme that is 10,000 promotion of the 10,000 FPOs and we are confident that we could be able to contribute more in the coming years. बेनिशान और इससे जोड़ी farmer producer companies की काम्याबी की लहर, तेलंगाना के गावों में स्पष्ट दिखाई दे रही है. बेनिशान की सफलता को भारत सरकार की दीन दयाल अंतियोदा योजना, राश्ट्रिय ग्रामीन आजिवी का मिशननी, संबल और समर्थन प्रदान किया है. ग्रामीन क्षेत्रों में महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण और आत्म निर्भरता का दीन दयाल उपाध्याई जी का सपना साकार हो रहा है. परन्तु अभी चलते जाना है, आगे बढ़ते जाना है, क्रिशक महिलाओं के उच्साह और उमंग के साथ चूना है सभलता के शिखर को.